संगम नगरी प्रियाग राज में बुधवार की सुबह छेह बज कर पचास मिनिट पर मा गंगा ने यहां लेटे हनुमान जी का जलाभी शेक कर इस वर्ष भी उनके पाव पकारे महंद बलवीर गिरी ने पूजा अर्चना कर मंदर के कपाट बंद कर दिये बीते मंगलवार से ही गंगा जी तेजी से हनुमान जी की ओर आ रही थी लगता था जल्द ही हनुमान जी सनान करेंगे बुधवार की प्रातह मा गंगा का जल मंदर में प्रवेश किया इस दोरान मंदर के महंत बलवीर गिरी महाराज ने पूजा अर्चना की साथ ही सैक्रो शृद्धालों ने मंदर पहुँचकर पूजन अर्चन किया और इस विशेश मिलन के गवाह बने मा गंगा द्वारा जलाभिशेक के साथ ही लेटे हनुमान जी के मंदर के कपाट बंद कर दिये गए माता जी का अविशे करका के माता जी की आरती करवा के सोड़ सोपचार करवा के जिसमे मेद मिश्रित से लेकर दई, सक्कर, दूर सक्किछ मिश्रित रहता है उसके दोरा मा गंगा दी पूजा अर्चना करते हैं जिसे सोड़ सुपचार कहा जाता है माता जी का अविशे करके बद्व आरती करते हैं मा गंगा को हनुमान जी के पास लाए जाता है बता देखी जहां एक और लोग बार के नाम से भेभीत हो जाते हैं वही संगमनगरी के लोग हर वर्ष यही कामना करते हैं कि मागंगा हनुमान जी का जलाबी शेक करें ऐसी मान्यता है कि जिस वर्ष मागंगा जलाबी शेक करती हैं उस वर्ष प्रयागराज और उसके आसपास सुक समरिधी बढ़ती है उलेकनिय है कि अभी गंगा मैय या बाड के खत्रे के निशान से काफी नीचे है डेंजर लेवल 84.73 मीटर है जबकि आज बुद्वार की सुबह 8 बजे तक का लेवल फाफामव में 78.62 छतनाग में 80.91 और नैनी में 81.66 मीटर पर है